नमस्ते एवरिवान, थैंक्यों आल सो माज फोर क्लिकिंग इन और आज की जो फीचर गाड़ी है, वो है एक कस्टमाइज़ और रैप्ट नेक्सों, तो चलिए बातों में जादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, और चलते हैं गाड़ी की तरफ और मैं आपको बताता हूँ कि हमने गाड़ी में क्या किया है अर आज की तरफ बाड़ी है कि अंजसाई थाओ टुट टुट में गजा में गोट लो एना जुट अज़ एड राई सिंग तु अजब एडनी यूज तो अनुब एडी टुट थे जा मुझ ऑ। तो अभी मैं आपको बताता हूँ के इस Nexon में हमने क्या-क्या changes किये गए हैं और सबसे पहला जो prominent और सबसे ज़्यादा evident change है वो है कि जैसा आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर सब chrome accents आते हैं और इस chrome accents को हमने replace कर दिया है with gloss black accents और यह गाड़ी को एक completely different face दे रहे हैं और एक completely different गाड़ी का जो एक look है लब काफी जादा aggressive looks गाड़ी को यहाँ पर मिल रहे हैं अभी मैं आपको एक stock Nexon दिखाता हूँ और उसमें grill कैसे आती है और कैसे उसके chrome है और हमने इसमें chrome क्या-क्या kill गिया है वो भी आपको बता दाओं जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह एक stock Nexon है और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यह सब chrome का आता है जो कि हमारी Nexon में भी है और यहाँ पर काफी सारे changes हमते से यहाँ पर अगर आप देखें तो chrome आता है बट जो हमने गाड़ी बनाई है उसमें chrome बिलकुल भी नहीं है और हमने पूरा chrome kill कर दिया है जिससे जो गाड़ी का एक look है वो completely different look आ रहा है और गाड़ी देखने में बहुत ही जादा transformed और बहुत ही जादा बहतरीन लग रही है second apparent change दोस्तों यह है कि आप चाहे Nexon कोई भी color मिले यह आपको white यह gray मिलते हैं जो यह fog lamp के breezles हैं मैं आपको वो भी एक बर दिखा देता हूँ जो एक गाड़ी को और एक जादा elegant look दे रहे हैं अब जैसे यह एक stock Nixon है आप इनके fog lamp results देखें तो यह आपको white मिलेंगे जो हमने black कर दिये हैं और यह गाड़ी को एक बहुत ही different look दे रहे हैं दूसरी चीज़ दोस्तों यह जो आप stripe देख रहे हैं यह again matte black color का stripe है और यह टॉप पर भी continue हुआ है दोस्तों टॉप की अगर मैं बात करूँ तो टॉप भी हमने change हिया है जैसा कि आप देख सकते हैं यह metallic matte blue color का two tone में wrap किया है और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो different shadows हैं जैसे यह area में जो shadows आ रही हैं light की उससे एक बहुत ही ज़ादा बहतरीन look आ रहा है गाड़ी को और बहुत ही ज़ादा बहतरीन दिख रही ह करता है पर दोस्तो finishing की बाद यहाँ पर होती है जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं यह एक सरीके का कटा हुआ है ज्यादा इसमें कुछ variations आपको नहीं दिखेंगे एक दम भी बिलकुल एक जैसा कटा हुआ है from front till the end यह जो चीज है दोस्तों यह finishing दोस्तों एक बहुत ही ज कि आती है उसे भी मैट मटालिक ब्लू में हमने कर दिया है यहाँ पे एक स्टी लोगो दिया है यह स्टी का दोस्तों कुछ मतलब नहीं है यह कुछ नेम नहीं है पर खाली दिखने में बहुत ही जादा सुन्दर लग रहा है मतलब अगर आप गाड़ी को यह एंगल से किया है और जो बंपर का एरिया है उसे भी मैट मटालिक ब्लू में ट्रीट किया है सेकेंडली साइड्स में अगर आते होएं देखें तो जो एलोई वील्स हैं उन्हें भी रैप कर दिया गया है और एक हलका सा एकसेंट जो की मेरा सिगनेटर माक हो गया भी वो भी हमने इस ब्लू एकसेंट इस अलसो देर सेकेंड दोस्तो हमने यह रियर मिरर लगाया है फोर रियर पैसेंजर अब जैसे मैं आपको एक बार गाडी में बैठ के बता दू कई बार दोस्तो ऐसा होता है कि हम गाडी के रोड के साइड पे उतरते हैं और हमें पीछे नहीं देखने होत कर सकते हैं तो यह इसका फाइदा है और साथ की साथ मानली जगर आगे आपका व्यू ब्लॉक हो रहा है तो इसमें भी आप व्यू देख सकते हैं और एक छोटा मिरर दोस्तो हमने इधर भी लेगाया है यह डूल कट मिरर है जिसमें कि आपको पार्किंग के टाइम काफी ज अब जहां से और यह बार आपने सेट कर दिया तो आपको गड़ी-गड़ी अपने यह मिरर छेड़नी की जरूरत नहीं है विकाज यह काफी अच्छा दिखता है और काफी यूनो एक प्रॉपर विजन देता है जितना कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इसे इतना एफ जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर कॉपर वायर से कटिंग की जा रही है और जो इंस्टॉलर है उसने प्रॉपर एक्विप्मेंट्स और प्रॉपर गलव्स के साथ वो काम कर रहा है और दोस्तों अगर आपको लग रहा होगा कि यह ब्लैक आउट करने के ब प्रॉष्णी एंडिकेटर से बराबर आ रही है तो दोस्तों यह थी एक नॉर्मल तू-toned रैप नेक्स और मुझे काफी सारे लोग बोल रहे थे के कम बजट में और काफी यूणो एक लुक चेंजिंग अंडर स्टेटेट बट आलसो ऐसे लगना चाहिए के गाडी में य आप इसके साथ मतलब आप यह गाडी को देख देखकर ओवर पिरिट ऑफ टाइम बोर नहीं होंगे बिकॉज यह गाडी एकदम ही जादा मॉडिफाइड नहीं दिखती और एकदम ही ओर्डिनरी भी नहीं दिखती जश्ट दा राइट अमाउंट अट दा राइट प्लेसे तो दोस्तो ये थी एक रैप्ट नेक्स ओन कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा कि यह गाडी आपको कैसी लगी और जहां तक इसकी प्राइजिंग की बात है तो वो आपको डिस्क्रिप्शन पोर्शन में मिल जाएगी उसके अलावा अगर आपको और कोई प्रश्न य बसी बात है वहां पर इन काडियों की ना स्टोरीज और इमजैस में सबसे पहले अप्लोड करता हूं आओ प्लोड कि अ सबसे लिए जाएखने पर इन बात है विए फिर्टरीजिं सम आव्सक्षन जाएखना में साग आपको इस व्हा पीस्ट जाएगा सां डेक्षन बिस् झाल झाल